नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। देश में अल्लाह राम, धर्म, हिंदू मुस्लिम, मंदिर मस्जिद चर्च, धर्मांतरण, घर वापसी आदि की चर्चाएं, विवाद अक्सर सुनने में आते रहते हैं। इन सब में संत महात्मा भी अपने बयान देने में पीछे नहीं रहते। कभी संस्कृत को लेकर तो कभी किसी चीज को लेकर तो कभी किसी राजनेता के विवादित बयान पर चर्चाओं का सिलसिला हमेशा जारी रहता है। इसी बीच पुरी पीठ के जगद्गुरु शंकराचार्य स्वामी निश्चलानंद सरस्वती ने भी यूपी के वाराणसी में मीडिया से बात करते हुए एक बड़ा बयान दे डाला। उन्होंने दावा किया है कि अल्लाह शब्द संस्कृत का है और इसे मां दुर्गा के आवाहन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उन्होंने कहा कि अल्लाह शब्द मातृवाचक और शक्तिवाचक है। उन्होंने धर्म पर सवाल उठाने वालों को संस्कृत व्याकरण का अध्ययन करने की सलाह दी। सभी के पूर्वजों को सनातनी वैदिक आर्य बताया। उन्होंने कहा कि सनातन धर्म एक ही है और बाकी सब पंथ है। इतना ही नहीं, उन्होंने बागेश्वर धाम के पंडित आचार्य धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का समर्थन किया। उन्होंने कहा उनके समर्थन में धीरेन्द्र शास्त्री हिंदुओं को भटकने से बचा रहे हैं। शास्त्री के काम को ठीक बताते हुए कहा कि उन्होंने कभी नहीं कहा कि वे चमत्कार करते हैं, वे हमेशा कहते हैं कि हनुमान जी की कृपा है। बता दें कि निश्चलानंद का ये बयान जमीयत उलेमा हिंद प्रमुख मौलाना सैयद अरशद मदनी के बयान के बाद आया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि अल्लाह और ओम एक है। शंकराचार्य ने रामचरितमानस पर टिप्पणी करने वालों को चाणक्य नीति का अध्ययन करने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि उन लोगों में हिम्मत है तो बाइबल और कुरान पर कटाक्ष करके दिखाएं। धर्म और राजनीति एक दूसरे से अलग नहीं है और धर्म के बिना राजनीति हो ही नहीं सकती। उन्होंने कहा कि भारत हिंदू राष्ट्र बनकर रहेगा। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।